हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे एरर्स इन मेजरमेंट। ठीक है, एरर्स इन मेजरमेंट क्या रहेगा, जब भी अगर कोई मेजरमेंट अगर करेंगे, जैसे मान लो सपोज अगर किसी रॉड की लेंथ मेजर कर रहे हैं या किसी बॉल का रेडियस मेजर कर रहे हैं या जो भी मेजरमेंट कर रहे हैं, तो कभी भी एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं होगा, कुछ ना कुछ उसमें अनसर्टेनिटी रहेगा ही। जैसे मान लो सपोज अगर एक रॉड है, रॉड का लेंथ अगर मेजर कर रहे हैं तो इसका लेंथ कितना है 10.3 सेंटीमीटर। तो ये ऐसा नहीं होगा कि एग्जैक्टली 10.3 सेंटीमीटर जो होगा उससे कोइंसाइड करेगा। ये क्या होगा कि 10.3 और 10.4 के बीच में लाई कर रहा होगा इसका एक एंड। जैसे मान लो सपोज ये 10.1 2 3 4 ऐसे लाई करता है जनरली, तो ये 10 हम लोग 10.3 तो सही है, लेकिन अगर सेंटीमीटर यूज कर रहे हैं तो हम लोग बोल देंगे कि हाँ यार 10.3 से ज़्यादा है थोड़ा सा, बस लिखेंगे क्या रीडिंग कि 10.3 सेंटीमीटर। तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ इसमें क्या है, अनसर्टेनिटी रही जाती है। वही अनसर्टेनिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, एरर। उसी अनसर्टेनिटी को क्या बोलते हैं हम लोग, एरर बोलते हैं। ठीक है, यानी <clears throat> व्हेन, या ये लिख सकते हैं एवरी मेजरमेंट या result of every measurement, result of every measurement, ठीक है, has some uncertainty, has some uncertainty and that uncertainty is called, that uncertainty is called error. इसी अनसर्टेनिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, एरर। ठीक है, एक और चीज आता है <clears throat> एक्यूरेसी, एक्यूरेसी <clears throat> और दूसरा आता है प्रिसीजन। ठीक है, ये दोनों ध्यान से देखते हैं, एक्यूरेसी और प्रिसीजन, ये थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे क्योंकि इसमें कंफ्यूजन रहता है। एक्यूरेसी का मतलब क्या हुआ कि जैसे अगर मान लो कोई भी मेजरमेंट अगर हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, तो कुछ ना कुछ उसकी एक्चुअल वैल्यू होगी। तो जो मेजर्ड वैल्यू है, जैसे हमने यहाँ पे 10.3 सेंटीमीटर क्या होगा हमारा मेजर्ड वैल्यू होगा, एक्चुअल वैल्यू हो सकता है कुछ और हो, 10.31 हो, 10.33 हो। तो एक्यूरेसी का मतलब क्या होगा कि जो भी हमारा मेजर्ड जो वैल्यू है, जो मेजर्ड डेटा है, वो एक्चुअल डेटा के या एक्चुअल वैल्यू के कितना करीब है। ठीक है, जैसे मान लो सपोज अगर देखा हमने कि 3.45 हमारा क्या हो, अगर एक्चुअल रीडिंग हो या एक्चुअल वैल्यू हो किसी का, हमने मेजर किया 3.32 एक मेजरमेंट, ठीक है, दूसरा मेजरमेंट किसी ने किया हो 3.37 सेंटीमीटर। अब एक बात देखो, कौन ज़्यादा क्लोज्ड है, कौन ज़्यादा क्लोज्ड है एक्चुअल वैल्यू के, ये हमारा क्या है एक्चुअल वैल्यू, ये हमारा क्या है एक्चुअल वैल्यू है। तो एक्चुअल वैल्यू है ना, तो ये एक्चुअल वैल्यू के ज़्यादा करीब कौन सा है, ये, तो ये ज़्यादा एक्यूरेट हुआ, मोर एक्यूरेट। ठीक है, ये क्या होगा हमारा मोर एक्यूरेट। ठीक है ना, यानी एक्यूरेसी क्या बताएगा हमें कि एक्यूरेसी ऑफ अ मेजरमेंट क्या लिख सकते हैं, accuracy of a measurement shows that shows that how close is measured value, how close is measured value, किसके measured value to true value, true value या एब्सोल्यूट वैल्यू भी बोल सकते हैं। जितना ज़्यादा क्लोज होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, एक्यूरेट होगा। एक और एग्जांपल ले लेते हैं इससे रिलेटेड। जैसे मान लो सपोज अगर सब, किसी की रीडिंग, किसी भी लेंथ जो है, या सपोज किसी भी रॉड की लेंथ जो है 3.34 सेंटीमीटर, एक ने मेजर किया क्या three, ten point three two centimetre और एक ने मेजर किया 10.2 सेंटीमीटर, ठीक है। ये क्या हो गया, ज़्यादा एक्यूरेट हो गया, ठीक है, क्योंकि वो ज़्यादा क्लोज है। नेक्स्ट आता है हमारा प्रिसीजन। नेक्स्ट हमारा प्रिसीजन। ये प्रिसीजन क्या बताता है कि एक बात देखो, प्रिसीजन ये बताएगा कि हम लोग कितना ज़्यादा रिजोल्यूशन के साथ मेजर कर रहे हैं, ठीक है ना। कोई भी क्वांटिटी जो है कितना ज़्यादा रिजोल्यूशन के साथ मेजर कर रहे हैं। जैसे मान लो सपोज अगर हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट की लेंथ अगर सपोज 10.3 सेंटीमीटर मेजर कर रहे हैं एक स्केल से, दूसरा स्केल हमारा क्या है कि 10.32 सेंटीमीटर कर रहे हैं, एक तीसरा स्केल है 10.325 सेंटीमीटर मेजर कर रहे हैं। अब एक बात देखो, ये डेसिमल के बाद 3 डिजिट तक मेजर कर रहा है, ये 2 डिजिट तक और एक, एक डिजिट तक। तो ये जो डेटा होगा वो क्या होगा, मोर प्रिसाइज होगा। क्या होगा, मोर प्रिसाइज। क्लियर हुआ? मतलब ये हमें क्या बताएगा कि प्रिसीजन हमें क्या बताएगा कि कितना ज़्यादा रिजोल्यूशन से हम लोग मेजर कर रहे हैं, यानी रिजोल्यूशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट। तो हम लोग ये लिख सकते हैं कि precision tells us, precision tells us to what resolution, to what resolution quantity is measured, quantity is measured, कितने रिजोल्यूशन के साथ क्वांटिटी को मेजर किया है हमने, ठीक है। चलो अब इसके बाद देखते हैं हम लोग क्वांटिटी is measured. जैसे मान लो हम लोग कोई भी डेटा देखते हैं, हम देख देने के बाद हम लोग एक बार देख लेते हैं कि कौन ज़्यादा एक्यूरेट है और कौन ज़्यादा प्रिसाइज है। सपोज अब एक रीडिंग ले लेते हैं कि रीडिंग ले लिया हमने 10.34 सेंटीमीटर, ठीक है। हमने एक रीडिंग लिया 10.3 सेंटीमीटर और एक रीडिंग लिया हमने 10.223 सेंटीमीटर, ठीक है। अब एक बात देखो, ज़्यादा क्लोज कौन है, एक्यूरेसी हमारा किस बात पर डिपेंड करता है कि एक्चुअल वैल्यू या ट्रू वैल्यू की ज़्यादा क्लोज कौन सा है। तो ज़्यादा क्लोज ये है, तो ज़्यादा क्लोज ये है तो क्या होगा, एक्यूरेट, मोर एक्यूरेट। और ज़्यादा नंबर ऑफ डिजिट्स मतलब ज़्यादा रिजोल्यूशन के साथ कौन मेजर कर रहा है, तो ये, तो ये क्या होगा, मोर प्रिसाइज, ये क्या होगा, मोर प्रिसाइज, ठीक है ना। ये क्लियर हुआ। अब हम लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लो कोई भी अगर जो इन-, इन-, अगर सपोज एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है, तो ये ट्रू वैल्यू हम लोग एग्जैक्टली तो निकाल नहीं सकते। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी एक्सपेरिमेंट जब भी परफॉर्म करते हैं तो ज़्यादा टाइम परफॉर्म करते हैं। जैसे मान लो सपोज अगर आपने कभी एक्सपेरिमेंट किया होगा कोई भी साइंस लैब में, तो सेम ही एक्सपेरिमेंट आपको बोला जाता होगा कि एक काम करो, सेम ही एक्सपेरिमेंट दो बार करो, तीन बार करो, फिर रीडिंग वगैरह लेते हैं। तो वो इसीलिए किया जाता है ताकि ट्रू वैल्यू हमें पता चल सके। एक बार में हम ट्रू वैल्यू पता तो नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि ट्रू वैल्यू पता करने के लिए या कैलकुलेट करने के लिए हम लोग एक ही रीडिंग या एक ही एक्सपेरिमेंट को N number of times perform करते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि ट्रू वैल्यू कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो मान लो ये हमारा क्या हो गया, एब्सोल्यूट वैल्यू, क्या लिखते हैं, absolute value. Absolute value calculate का कैसे करेंगे, तो जैसे मान लो अगर हमने क्या किया कि कोई भी रीडिंग अगर हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं कितने टाइम, एन टाइम्स, कितने टाइम्स हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं, एन टाइम्स परफॉर्म कर रहे हैं। अगर हमारे पास जो डेटा आ रहा है वो कितना आ रहा है, A one, A two, A three, dot dot A N तक आ रहा है, ठीक है, एन आ रहे हैं हमारे पास। तो एब्सोल्यूट वैल्यू हम किसको मानेंगे या एक्चुअल वैल्यू किसको मानेंगे, ठीक है ना। तो एक्चुअल वैल्यू क्या होगा हमारा, तो एक्चुअल वैल्यू को हम लोग डिनोट करेंगे किससे, ए एम से। इसको एब्सोल्यूट वैल्यू या फिर क्या बोलते हैं, मीन वैल्यू भी बोलते हैं, ठीक है। तो ए एम इक्वल्स टू क्या होगा, तो A one plus A two plus dot dot कितना, ए एन अपॉन कितना होगा, एन। यही हमारा क्या होगा, एब्सोल्यूट वैल्यू या फिर मीन वैल्यू, ठीक है। इसको अगर इन जनरल लिखना चाहे तो क्या लिख सकते हैं, sigma A I upon N, और एन आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, वन से लेकर के कहाँ तक, एन तक। यही हमारा क्या होगा, मीन वैल्यू या फिर एब्सोल्यूट वैल्यू। जो इसके बाद जो रिजल्ट आएगा वही हम लोग मानेंगे कि ये हमारा एब्सोल्यूट वैल्यू है, मतलब यही हमारी ट्रू वैल्यू है। जो भी कंपेयर करना है, एरर निकालना है, वो हमारा क्या होगा, इसी से कंपेयर करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या निकालते हैं, absolute error. Obviously absolute error का जो आएगा, absolute error, absolute error, absolute error क्या बताएगा हमें कि जो ट्रू वैल्यू है या फिर मीन वैल्यू है, mean value minus mean value minus हम लोग क्या बोलेंगे कि जो भी, जैसे मान लो जो भी अगर हमने क्वांटिटी मेजर किया, ठीक है, तो उसमें से इंडिविजुअल वैल्यू आई, जैसे A one, A two, A three dot dot N, तो ये हमारा क्या हुआ, एक तो ये ट्रू वैल्यू, मतलब मानेंगे कि मेजरमेंट के बाद ये जो वैल्यू जो हमें निकली यही हम लोग मान के चलेंगे कि यही हमारी सही वैल्यू है। तो इसमें और ये वाले में सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, तो ये दोनों का डिफरेंस जो होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट एरर, मतलब mean value minus individual value, individual वैल्यू। इसी को क्या बोलेंगे, इंडिविजुअल दोनों को, ये दोनों को सब्ट्रैक्ट करने पे जो आएगा वो क्या होगा, एब्सोल्यूट एरर। जैसे मान लो हमने अगर देखा ए डेल्टा ए वन, इसको किससे डिनोट करते हैं, डेल्टा ए वन, तो क्या लिखेंगे, ए एम माइनस क्या, ए वन, ठीक है। अगर डेल्टा ए टू लिखना हो, यानी सेकंड जो मेजरमेंट है उसमें कितना एरर, तो ए एम माइनस क्या लिखेंगे, A two. Delta A three क्या लिखेंगे, तो ए एम माइनस कितना, ए थ्री। तो ऐसे ही अगर डेल्टा ए एन लिखना हो तो क्या लिखेंगे, A M minus A N, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान रखो, हो सकता है कि ए एम जो हो ए वन के बराबर हो, हो सकता है कि ए एम ए वन से ज़्यादा हो, और हो सकता है कि ए एम ए वन से कम भी हो। यानी ये क्या हो सकता है कि it can be positive, it can be positive, negative और जीरो, ठीक है। ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। इसके बाद अगर हम लोग देखें कि जैसे मान लो रिजल्ट तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया, अब हमें अगर ये निकालना है कि एक्चुअल एरर कितना बोलोगे, जैसे सपोज अगर क्वांटिटी अगर लिखना है तो ये लिखोगे कि हाँ यार इसकी वैल्यू कितनी, तो 10.34 सेंटीमीटर, उसके साथ कुछ एक पर्टिकुलर एरर लिखोगे, ये सारे एरर तो लिखेंगे नहीं। तो हम लोग क्या निकालते हैं, मीन एरर निकालते हैं। क्या निकालते हैं, मीन एरर। मीन एरर को हम लोग किससे डिनोट करेंगे, तो डेल्टा ए एम से। ये डेल्टा एम कैसे निकालेंगे, तो सबका ये जो आएगा सबके मॉड का समेशन, मैग्नीट्यूड का, ये चीज़ ध्यान रखना, साइन के साथ हमें नहीं लेना। मतलब ये क्या रहेगा कि डेल्टा ए वन, ठीक है, इसको अगले पेज पे लिख लेते हैं हम लोग। जैसे मान लो क्या निकालना अपने को, मीन एरर, ठीक है। मीन एरर हम लोग कैसे निकालेंगे, मीन एरर, मीन एरर लिखेंगे तो delta A M equals to कितना, तो delta A one plus delta A two plus dot dot delta A N, और अपॉन कितना हो जाएगा, एन के बराबर। मतलब सारे जितने भी एरर है उन सब का मॉड लो, अपॉन कितना, एन करो, वही हमारा क्या होगा, डेल्टा ए एम होगा। यही हमारा जो मानेंगे कि एग्जैक्ट एरर इतना ही हुआ है। तो रिजल्ट कैसे एक्सप्रेस करते हैं, रिजल्ट जो एक्सप्रेस करते हैं वो कैसे, तो A M plus minus plus minus delta M. ये प्लस माइनस क्यों लिखते हैं, जैसे मान लो सपोज हमने एक्स क्वांटिटी को मेजर किया तो एक्स इक्वल्स टू कितना, A M plus minus delta M. ये हमें क्या बताएगा कि ये इसकी एक्चुअल वैल्यू है, ठीक है, ये इसकी एक्चुअल वैल्यू है, और ये हमारा क्या हो गया, मीन एरर हो गया, मतलब एग्जैक्ट एरर इतने का ही हुआ है, ठीक है। इसके बाद चलो, इसके बाद एक और हमें एरर निकालना रहता है, रिलेटिव एरर, ठीक है, रिलेटिव एरर, कभी-कभी इसको फ्रैक्शनल एरर भी बोलते हैं, ठीक है। रिलेटिव एरर, रिलेटिव एरर क्या बताएगा कि जैसे डेल्टा एक्स अपॉन एक्स जो आएगा, जो अगर सपोज एक्स कोई क्वांटिटी मेजर कर रहे हैं तो उसका जो डेल्टा एक्स मतलब जो मीन एरर अपॉन जो एक्चुअल वैल्यू है, मतलब मीन वैल्यू, वही उसी का रेशियो क्या बताता है हमें, रिलेटिव एरर। यानी हम लोग डेल्टा एक्स को क्या लिख सकते हैं, तो plus minus delta M upon कितना, एम, ठीक है। इसके बाद एक और आएगा परसेंटेज एरर, एक और क्या आएगा, परसेंटेज एरर। परसेंटेज एरर अगर देखें तो परसेंटेज एरर को क्या लिखेंगे, तो delta X by X into hundred equals to कितना, तो plus minus delta M upon M into कितना, हंड्रेड। ये हमारा क्या बताएगा, परसेंटेज एरर। क्लियर हुआ? तो ये इस तरीके से अगर हमें मान लो जो भी अगर क्वेश्चन आएगा इस से इस पे, तो वो क्या रहेगा कि जो इससे रिलेटेड जो भी सवाल आएंगे तो सबकी वैल्यू दी हुई रहेगी, ए वन ए टू जितने भी मेजरमेंट किए। हमें मीन एरर पूछा जा सकता है, मीन वैल्यू पूछा जा सकता है, रिलेटिव एरर पूछा जा सकता है, परसेंटेज एरर पूछा जा सकता है। तो यही सारी चीज़ें हमें पूछेंगे, वहाँ से हम लोग क्या करेंगे कि उनकी वैल्यू वगैरह कैलकुलेट करेंगे। सपोज रिलेटिव एरर निकालना हो तो पहले मीन एरर निकाल लो, मीन वैल्यू निकाल लो, दोनों डिवाइड कर दो। परसेंटेज एरर निकालना हो तो वहाँ से भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, चलो thank you.